हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? तो ये जो चैप्टर 5b का पॉइंट टू चल रहा है, अर्थात एक्सरसाइज 5b.2 चल रहा है अवकलन का, ये Part-2 है, ठीक है। और चलिए इसमें कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन करेंगे और जिस टाइप के क्वेश्चन करा रहा हूँ उनको आप लोगों को अच्छे से पढ़ते चलना है और जो प्रीवियस वीडियो है उनको भी देखते चलना है, ठीक है। यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और दोस्तों के साथ शेयर कर देना। देखिए क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित के अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए, मतलब आपको x के सापेक्ष अवकलन करना है। किसके सापेक्ष अवकलन करना है? X के सापेक्ष, ठीक है। तो हल करते हैं, ध्यान दीजिए। पहला क्वेश्चन उठाएंगे, फोर ई के पावर x, मतलब d upon d x four e के पावर x, इसको हमने ब्रैकेट में कर दिया। अब यहाँ पर जो चार है वो कांस्टेंट है तो चार बाहर ले लेते हैं, d upon d x e के पावर x। अब देखिए ई के पावर x का जो अवकलन है ई के पावर x आता है, तो ई के पावर x का अवकलन ई के पावर x हो गया, कंप्लीट हो गया। पहला आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। दूसरा आपका है d अपॉन डी एक्स लगाते हैं, अवकलन करना है, a इंटू एक्स के power n minus b into e के पावर x। इन दोनों को अलग अलग कर देंगे। दो फलन है यहाँ पे, मतलब दो यहाँ पर फंक्शन है एफ वन और एफ टू, दोनों को अलग अलग हम कर देते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, d upon d x a into x के पावर एन, ये हो गया पहला, और दूसरा d अपान डी एक्स हो जाएगा b into ई के पावर एक्स। अभी इन दोनों में से कुछ कांस्टेंट है उसे बाहर ले लीजिए, जैसे इसमें कांस्टेंट है ए, उसको हमने क्या कर दिया, बाहर ले लिया, और x के पावर एन, इन दोनों इनमें से कांस्टेंट है b, तो b को अपन ने क्या कर लिए, कॉमन ले लिए, और e के पावर x। अब अवकलन करना स्टूडेंट, x के पावर n का अवकलन करना है, x के पावर n का, तो n सामने आ जाएगा और n में वन घटा देंगे, माइनस ये b है तो b रहने दें, e के पावर x और e के पावर x का अवकलन e के पावर x। जी हाँ, आपका यही आंसर है, आगे हल करने की आवश्यकता नहीं है, यही आपका करेक्ट आंसर हो गया। यहाँ पर आप लिख सकते हैं यही आपका क्या है, आंसर है। अगला क्वेश्चन है आपके लिए कि a x square plus b log x का अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए। अवकल गुणांक मतलब अवकलन करना है, तो डी अपॉन डी एक्स लगाते हैं, एक्स के सापेक्ष करना है, a x square plus b log, ये हो गया, ठीक है ना। हमको क्या करना है, इनको दो भागों में, दो भागों में अलग अलग कर देना, ठीक है स्टूडेंट। तो d upon d x a x square हो गया, ठीक है। फिर प्लस है तो बीच में प्लस लगा दो, डी अपॉन डी एक्स हो जाएगा, we log x हो जाएगा, बेस में ये है।
यहाँ पर ध्यान ये देना स्टूडेंट, यहाँ पर कि जो भी कांस्टेंट है उसे बाहर ले लो। जैसे यहाँ पे कांस्टेंट ए है तो बाहर ले लो, d upon d x x square हो जाएगा, क्लियर। फिर यहाँ पर कांस्टेंट है बी है तो बी बाहर ले लो, d upon d x log x हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, इतना समझ गए। अब एक्स स्क्वायर का अवकलन करना है। एक्स स्क्वायर का अवकलन कैसे होगा, दो सामने आएगा और दो में एक घटा देंगे, फिर बी है तो बी, लॉग एक्स यहाँ पर बेस में ई है तो लॉग एक्स का अवकलन होता है एक बटे एक्स। जो मैं फार्मूला बताते चलता हूँ आप लोग लिखते चलें यदि आपसे याद नहीं है तो, ठीक है ना। यदि इसको करेक्ट आंसर देखा जाए तो दो का तो दो ए, एक्स में दो में एक घटाएंगे तो एक ही बचेगा, ठीक है, प्लस बी का एक से तो बी एक कम बी बटे एक्स, ये आपका इस प्रश्न का आंसर हुआ। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है वन प्लस टू एक्स, यहाँ पर है one plus two x plus यहाँ पर स्टूडेंट यहाँ पर आपके पास है थ्री एक्स है ना, स्क्वायर है, थ्री एक्स स्क्वायर है, ये थ्री एक्स स्क्वायर है, फिर लॉग एक्स है का अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए, जबकि बटे में कितना है आपके पास एक्स स्क्वायर है। तो पहले इसको हल कर लेंगे, इसके बाद अवकलन कर लेंगे, ठीक है। तो माना मान के चलते हैं, माना इसको माना मान के चलते हैं, बाई बराबर है ये कितना, one plus two x plus three x square है, ठीक है ना, फिर लॉग है एक्स है और बटे में डिवाइड बाय एक्स स्क्वायर, सभी में एक्स स्क्वायर का भाग, पहले अपन इसको हल कर लेते हैं तो आसान होगा, हल करना आसान हो जाएगा, ठीक है ना। तो क्या करेंगे कि सभी में एक्स स्क्वायर का भाग दे देते हैं, सभी में एक्स स्क्वायर का भाग दे देते हैं, ठीक है ना, और three x square log x है बटे एक्स स्क्वायर। देखिए एक एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, यहाँ पर एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, ये ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा तो एक्स के पावर माइनस टू हो जाएगा, प्लस ये ऊपर जाएगा तो एक्स पावर माइनस वन हो जाएगा, प्लस यहाँ पे थ्री लॉग ई एक्स, ये बाई इक्वल हो गया। अब हमको करना क्या है, एक्स के रिस्पेक्ट पे दोनों पक्षों में अवकलन कर देना है। हमने बाई मान के चला है तो d y upon d x हो गया। अब हम हर क्वेश्चन पे बाई मान के चलेंगे, ठीक है ना, क्योंकि अब थोड़े से बड़े क्वेश्चन रहेंगे, इसको अपन बाई पुट करेंगे, ठीक है। और डी अपान डी एक्स हो गया, एक्स पावर माइनस टू हो गया, ठीक है, plus two x power minus one plus three log x हो गया, ये हो गया कंप्लीट। अब हमको तीन भागों में अलग अलग बांटना है, क्योंकि यहाँ पर तीन पद हैं तो तीनों पदों को अलग अलग कर देना है। तो कितना हो जाएगा d upon d x, x के power minus two plus d upon d x two x power minus one plus d upon d x three log x.
ठीक है ना, इतना हो गया कंप्लीट। अब अवकलन करना है, जो कांस्टेंट है उसे बाहर ले लेना। जैसे यहाँ पर x power minus two, minus two सामने आता है और माइनस टू में माइनस वन घटा देंगे, है ना। फिर यहाँ पर दो कांस्टेंट है उसे बाहर ले लो, एक स्टेप बढ़ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ तीन कांस्टेंट है उसे बाहर ले लो। क्लियर, इतना समझ में आ गया होगा। मैं स्टेप बाय स्टेप इसलिए करता हूं क्योंकि आपको कोई भी परेशानी नहीं होनी चाहिए। एक्स पावर माइनस वन का तो माइनस वन सामने आता है और इस पे ऑलरेडी एक घटाते हैं, ये फार्मूला ही है। एक्स के पावर एन का फार्मूला क्या होता है, एक्स के पावर एन का एन इंटू एक्स के पावर एन माइनस वन होता है। ठीक है, अब लाग एक्स का एक बटे एक्स होता है, लाग एक्स का एक बटे एक्स होता है। क्लियर स्टूडेंट, इतना समझ में आ गया होगा। अब ये माइनस से नीचे जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो एक्स क्यूब माइनस था ना, नीचे गया प्लस हो गया, ये घात में माइनस था। फिर दो एक कम दो तो ऋण दो इंटू एक्स पावर एक एक माइनस दो, ठीक है, तीन एक कम तीन बटे एक्स, ये माइनस है नीचे जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो माइनस दो बटे एक्स स्क्वायर माइनस दो बटे, ये ऋण है ना, सॉरी क्यूब है, यहाँ पर स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर प्लस में हो जाएगा, प्लस तीन बटे एक्स, और यही आपका करेक्ट आंसर हो गया। थोड़ा सा लेंदी है लेकिन आप अच्छे से पढ़ेंगे या अच्छे से लगाएंगे तो बिल्कुल आसान है, स्टेप बाय स्टेप आपको करते चलना है। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन है आपके पास L x square plus m x plus n का अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो इसको भी माना मान के चलते स्टूडेंट बाई, यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन अधूरा है, डिवाइड में है रूट एक्स, ठीक है ना, माना मान के चलते हैं, माना y equal L x square plus m x plus n divide by root x, ठीक है, divide by root x, root x हमारे पास है, इसको अपन को भाग देना है। ध्यान दीजिएगा, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं L x square m x plus n, root को हम एक्स घात एक बटे दो कर सकते हैं। फिर तीनों में भाग देंगे तो एल एक्स स्क्वायर बटे एक्स की पावर एक बटे दो धन एम एक्स बटे एक्स की पावर एक बटे दो धन एन बटे एक्स के पावर एक बटे दो हो जाएगा। क्लियर। अब ध्यान देना ये देना है कि जो ये दो है, दो में एक बटे दो घटेगा, आधार समान होने पर भाग की दशा में घात घटते हैं, तो दो माइनस एक बटे दो तो आएगा एक्स घाते तो दूनी चार में घटा जाएगा, तीन बटे दो आएगा। अब आपसे घटाते बनना चाहिए, यहाँ पर भी एक में एक बटे दो घटाएंगे तो एक बटे दो बचेगा, और ये डायरेक्ट ऊपर जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, एक्स पावर माइनस एक बटे दो, ठीक है, प्लस है तो ऊपर जाकर माइनस होता है, इतना ध्यान रखना है। आधार समान होने पर भाग की दशा में घातांक क्या होते हैं, घटते हैं। अब क्या करेंगे स्टूडेंट, दोनों पक्षों में अवकलन करेंगे d by upon d x, तो डी अपान डी एक्स लगाएंगे, एल एक्स घाते तीन बटे दो प्लस एम एक्स घाते एक बटे दो प्लस एन एक्स घाते माइनस एक बटे दो, ये हो गया आपके पास। इसके बाद करने वाले हैं अपन अलग अलग, तीनों को अलग अलग कर देंगे, ठीक है ना, तीन पार्ट पे इसको डिवाइड करेंगे तो डी अपान डी एक्स हो जाएगा एल एक्स घाते तीन बटे दो, कोष्टक लगा दें, plus d upon d x हो जाएगा एम एक्स घाते एक बटे दो, फिर plus d upon d x हो जाएगा एन एक्स घाते माइनस एक बटे दो हो जाएगा। जो कांस्टेंट है उसे बाहर ले लो, यहाँ पर एल कांस्टेंट है, d upon d x, x की power three by two plus यहाँ एम कांस्टेंट है, d upon d x, x की power one by two plus यहाँ एन कांस्टेंट है, d upon d x, x की पावर माइनस एक बटे दो। क्लियर। अब इसको आगे हल करते चलना है, ध्यान ये देना है कि जो भी घात में है वो सामने आता है और घात में जो भी है उसमें हम एक को घटाते हैं। यहाँ एम रहने दें, जो भी घात है वो सामने आता है और घात में एक को घटाते हैं। यहाँ पर एन रहने दें, माइनस एक बटे दो सामने आएगा, कोष्टक लगा दिए और जो भी घात में है उसमें एक घटाते हैं। चलिए एल रहने दीजिए, तीन बटे दो रहने दीजिए, दो एक कम दो, तीन में दो घटेगा तो एक बचेगा, प्लस एम एक कम एम कर दो, एम बटे दो कर दो, एक्स दो एक कम दो, एक में दो घटाएंगे तो माइनस एक बटे दो बचेगा। यहाँ पर ऋण हो जाएगा क्योंकि ऋण और धन का गुणा ऋण होता है, एन एक कम एन बटे दो, एक्स घात दो एक कम दो, ऋण एक और ऋण दो, ऋण तीन बटे दो हो जाता है। ये भी आपका आंसर है, लेकिन यदि चाहो तो आप एक आध स्टेप और कर सकते हो, लेकिन परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप इतना भी कर दिए तो भी सही है, क्योंकि ये जब नीचे जाएगा तो प्लस में होगा, फिर रोड में बदलेगा, लेकिन आप इतना कर देंगे तो आपका कंप्लीट कहलाएगा। क्योंकि स्टूडेंट आपको मेन अवकल गुणांक निकालना है, मतलब d y upon d x निकालना है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा।
इसी प्रकार एक मिलता जुलता क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं जो आपका होमवर्क है, ठीक है ना। Seven x square minus three x plus two upon root x का अवकल गुणांक। अब ये आपका होमवर्क है, ठीक है ना। होमवर्क करके चाहे दो स्टूडेंट पढ़ें इस वीडियो में, लेकिन वो ये क्वेश्चन को करेंगे और कमेंट में बताएंगे कि बना कि नहीं, ठीक है। जरूर बताना, आप लोगों का मैं इंतजार करूंगा, ठीक है ना। कमेंट करते हैं तो आप मेरे को भी खुशी होती है कि हाँ आपने इस क्वेश्चन को पढ़ा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं अपन। क्वेश्चन है आपके पास सिक्स एक्स के power one by three plus two into e power x का अवकल गुणांक, अवकल गुणांक। ये इजी है, बल्कि ये क्या है, इजी है, वेरी सिंपल है, ध्यान दीजिएगा। डी अपॉन डी एक्स कर रहे हैं, इसको डायरेक्ट कर रहे हैं ना, या ऐसा भी मान सकते हैं, माना आपको डाउट हो तो ऐसा मान सकते हैं, वाई बराबर छः एक्स घाते एक बटे तीन धन दो ई के घाते एक्स। दोनों पक्षों में अवकलन करेंगे स्टूडेंट तो डी डी वाई बटे डी एक्स हो जाएगा, डी अपॉन डी एक्स हो जाएगा सिक्स एक्स के power one by three plus two e power x. इन दोनों को अलग अलग कर दें तो डी अपॉन डी एक्स छः एक्स घाते एक बटे तीन फिर plus d upon d x दो ई के घाते एक्स। इसमें से छः कॉमन ले लें तो छः कॉमन आ गया, डी अपॉन डी एक्स हो गया, एक्स घाते एक बटे तीन हो गया। फिर इसमें से दो कॉमन ले लें, डी अपॉन डी एक्स हो जाएगा, एक पावर एक्स हो जाएगा। जो भी अपन यहाँ पर घात में देखते हैं उसको सामने लेते हैं और घात में ही एक घटाते हैं। ई के पावर एक्स का अवकलन ई के पावर एक्स ही होता है, क्लियर। तो तीन दूना छः मतलब दो बचा, एक्स तीन एक कम तीन, तो तीन एक कम तीन, एक में तीन घटेगा तो माइनस दो बटे तीन बचेगा, प्लस दो एक पावर एक्स बचेगा, और यही आपका आंसर है, यही आपका आंसर है। अब इसी तरह से मिलता जुलता क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन आपको नहीं करा रहा हूं मैं, आपको दे रहा हूं फोर एक्स के power one by three plus e power x का अवकल गुणांक। सेम मिलता जुलता नहीं करा रहा हूं, ठीक है ना, ताकि आप लोग भी करें और आपसे बनेगा। आसान है, कुछ भी नहीं। एक्स के पावर वन बाई थ्री वही होगा, ई के पावर एक्स का ई पावर एक्स ही होता है, ठीक है ना। ऑलरेडी यहाँ पे छः था और यहाँ पे दो था, तो कांस्टेंट है, उसे कांस्टेंट आप ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा हटके है, ठीक है ना, इसको आपको करना है। तो माना मान के चलते हैं, माना बाई बराबर मान लेते हैं, बाई बराबर कितना, पाँच root x minus seven log x है और ग्यारह लॉग एक्स है, लेकिन आधार इनका अलग अलग है, इसका ई है, इसका ए है। अपन अवकलन करेंगे तो डी वाई बटे डी एक्स करेंगे, D upon d x करेंगे। ध्यान दीजिएगा, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, अंडर रूट को घात में एक बटे दो लिख सकते हैं, ठीक है ना, लिख सकते हैं। फिर अलग अलग कर देते हैं, minus d upon d x, सबको अलग अलग कर रहा हूँ, डायरेक्ट कर रहा हूँ, कुछ चीज़ें डायरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। फिर इसके लिए हो जाएगा minus d upon d x, ये हो गया, ठीक है ना, इतना कंप्लीट। आगे देखा जाए स्टूडेंट तो यहाँ कांस्टेंट जो भी है, जैसे यहाँ पे पांच कांस्टेंट है उसे बाहर ले लो, एक्स घाते एक बटे दो माइनस सात कांस्टेंट है उसे ले लो, फिर यहाँ पर ग्यारह कांस्टेंट है उसे ले लो, ठीक है ना। चलिए हल करिए, सबका अलग अलग फार्मूला है। यहाँ पर एक बटे दो सामने आएगा और एक बटे दो घात में माइनस वन हो जाएगा। लाग यहाँ पर x का फार्मूला डायरेक्ट होता है एक बटे एक्स, लेकिन इसका अलग होता है, इसका एक बटे एक्स होता है और इसके बाद ये बेस में क्या है, ए है, इसलिए इसका आप लोग याद रखें एक बटे x log a e। Clear, इसको अरेंज कर दें और यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पांच एक कम पांच बटे दो एक्स घात दो एक कम दो, एक में दो घटाओगे तो माइनस एक बटे दो हो जाएगा। फिर ऋण सात एक कम सात बटे एक्स और ऋण ग्यारह एक कम ग्यारह बटे एक्स लॉग बेस में ये ई हो जाएगा। तो ये आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। अब धीरे धीरे देखते जा रहे हैं आप कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं थोड़ा सा क्वेश्चन भी लेंदी होते जा रहा है और जो क्वेश्चन के ढंग भी हैं वो अलग अलग होते जा रहे हैं। तो जैसे जैसे हम एक्सरसाइज को बढ़ते जाएंगे तो क्वेश्चन के टाइप भी बदलते जाएंगे, फार्मूले भी आप रिमेंबर होते जाएगा। देखिए क्या होता है कि आप जब ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करते हैं, हर क्वेश्चन में जब आप फार्मूले लगाते हैं तो ऑटोमेटिक फार्मूला आपसे क्या हो जाता है, याद हो जाता है। इसलिए आप लोग प्लीज़ अधिक से अधिक क्वेश्चन लगाने की कोशिश करें ताकि आप लोगों से सब कुछ बन सके। चलें फिर मिलते हैं, और जितने भी क्वेश्चन कराए मैंने होमवर्क के दो क्वेश्चन दिया तो उसे आप लोग जरूर करना प्लीज, और कमेंट करके बताना कि बना कि नहीं। ठीक है स्टूडेंट, फिर मिलते हैं तो फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।